आज हम करेंगे कक्षा नाइन्थ का व्याकरण भाग। व्याकरण भाग में आज हमारा एक नया विषय है वर्ण विच्छेद। वर्ण विच्छेद को करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि वर्ण क्या होते हैं। वर्ण हिंदी भाषा की सबसे अच्छी इकाई व सबसे छोटी इकाई। वर्ण छोटी से छोटी ध्वनि, ध्वनि मतलब आवाज, जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते वो वर्ण कहलाते हैं। जैसे अ, अ के और टुकड़े नहीं होते बेटे, आ, क हलंत के टुकड़े नहीं होते, ख हलंत के टुकड़े नहीं होते, ग के टुकड़े नहीं होते। अगर हमारे पास में पूरा क शब्द अगर लिखा है तो इसके टुकड़े हम कर सकते हैं। वो कैसे? क हलंत और अ, तो यहाँ जाके क हलंत और अ बनता है पूरा क। कह सकते हैं कि जो एक व्यंजन है उसमें एक स्वर समाहित है। वर्ण के दो भेद होते हैं, स्वर एवं व्यंजन। स्वर में हमें पता है प्रारंभिक कक्षाओं में हमने किया है अ से लेके आहा तक, व्यंजन में क से ज्ञ तक। यहाँ पर आज हमारा विषय है व्याकरण का वर्ण विच्छेद। वर्ण विच्छेद से मतलब होता है, विच्छेद से मतलब होता है चीजों को अलग अलग करना। शब्दों की रचना जानने के लिए उन शब्दों के वर्णों को अलग अलग करके दिखाने की प्रक्रिया को ही हम वर्ण विच्छेद कहते हैं। वर्ण विच्छेद जैसे आम, आम में हमने आ म, आ म हलंत अ, ये पूरा हमने म वर्ड बना दिया यहाँ पे। आम, कमरा, क हलंत अ, म हलंत अ, र हलंत आ, कमरा। सवेरा, स अ स, व ए वे, र आ रा, सवेरा। आदमी, अ आ द अ म ई, आदमी। वर्ण विच्छेद करते समय हमें कुछ बातों को ध्यान में रखना पड़ता है, जैसे अ का अमात्रिक शब्द है, आ की मात्रा, छोटी ई की ये वाली मात्रा होती है, बड़ी ई उ, उ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, आहा, ये कुछ मात्रिक शब्द होते हैं, मात्राओं के चिन्ह हैं ये। कुछ संयुक्त व्यंजन हमारे वर्णों में आते हैं, जैसे श क्षत्रिय वाला, तो श क्षत्रिय के अकेले के तीन तरीके से हम इसके टुकड़े करते हैं, क हलंत, श अ, क्ष, ज्ञ, ज हलंत, य अ, ज्ञ, श, श हलंत, अ र अ, श, त्र, त हलंत, र हलंत अ, त्र, य, य प्लस अ, य। यहाँ पर मैं आपको हर एक मात्रा का एक एग्जाम्पल देती हूँ, एक उदाहरण देती हूँ। जैसे मैंने बिना मात्रा का शब्द लिया है कम, क हलंत अ, म हलंत अ, कम। आ की मात्रा का उदाहरण है काम, क हलंत आ, म अ, काम। सितार, अब हमें पता छोटी ई की मात्रा लग रही है, स हलंत छोटी ई, त आ, र अ, तो ये छोटी ई की मात्रा का शब्द। सितार। गीता, ग को बड़ी ई, त को आ, गीता।
सुन, स को उ, न अ, सुन, फ को उ, ल अ, फूल। तो यहाँ पर हमने किया बड़े ओ की मात्रा तक। अब हमारे पास एक शब्द आता है री ऋषि वाला। जैसे हमारे पास शब्द आ गया मृग, म हलंत र, ग हलंत अ, मृग। केला, एक ही मात्रा का शब्द। क ए ल आ, केला। मैं आई ल आ, मैला। ओम, ओम के लिए हम जैसे ओ की मात्रा के लिए शब्द लेते हैं मोर, म ओ र अ, मोर। औ की मात्रा के लिए हम लेते हैं पौधा, प औ ध आ, पौधा। अब हमारे पास आते हैं कुछ अनुस्वार एवं अनुनासिक। ये हमारे स्वरों में नहीं गिने जाते। जैसे अनु अनुनासिक का शब्द मैंने लिया कांच, क हलंत आ ऊपर अनुनासिक का निशान जिसे चंद्र बिंदु कहा जाता है, च अ कांच। अनुस्वार जिसे बिंदी वाला शब्द जिसको हम बोलते हैं अनुस्वार, बंद, ब अ ऊपर बिंदी, द अ बंद। यहाँ पर हम बिंदी वगैरह लगाने की बजाय हम इस पूरे चिन्ह को भी प्रकट कर सकते हैं। संयुक्त अक्षर वाले शब्द में आपको उदाहरण देती हूँ, जैसे कक्षा, क अ क, क श आ कक्षा। आज्ञा, आ ज य आ आज्ञा, म आ त्र आ मात्रा। इस इस प्रकार मैंने आपको सभी मात्राओं के उदाहरण दिए हैं। आ की मात्रा का, छोटी ई, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, हा, और कुछ संयुक्त अक्षरों का भी उदाहरण मैंने आपको दिया है। इन सभी उदाहरण को जितना आप अभ्यास करेंगे उतना ही आपको समझ आएगा। यह था हमारा वर्ण विच्छेद का पहला भाग। अगली वीडियो में मैं इसके कुछ और उदाहरण आपको प्रस्तुत करूंगी जिससे ये आपको अधिक समझ आएगा। उम्मीद करती हूँ व्याकरण भाग का वर्ण विच्छेद आपको समझ आया होगा। घर पर रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।